नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज तीन अक्टूबर 2023 की हिमाचल प्रदेश की आज की 20 बड़ी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की सभी ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल न्यूज़, तैंतीस सौ पंचायतों में नहीं हुई ग्राम सभा, सरकार ने वार्ता के लिए बुलाए कर्मचारी। हिमाचल में सोमवार को जिला परिषद कैडर के कर्मचारियों की हड़ताल और कोरम पूरा न होने की वजह से तैंतीस सौ ग्राम पंचायतों में विशेष ग्राम सभा नहीं हो पाई। तीन हज़ार छः सौ पंद्रह में से करीब तीन सौ पंद्रह में ग्राम सभाएं जरूर हुई। शिमला, सोनिया और प्रियंका गांधी से मिले सीएम सुक्खू, सरकार के कामकाज से करवा कराया अवगत, संजौली के ढाबे में पी चाय। सोमवार शाम करीब सात बजे शिमला से छराबड़ा पहुंचे मुख्यमंत्री ने सोनिया और प्रियंका गांधी को सरकार के कामकाज और संगठन की गतिविधियों से अवगत कराया। मुख्यमंत्री ने करीब आधा घंटा गांधी परिवार के साथ गुफ्तगू की। हिमाचल वेदर, हिमाचल में छः दिनों तक मौसम साफ, मानसून में अब तक दो हज़ार नौ सौ इकतालीस घर ढहे। इस मानसून सीजन में 24 जून से 1 अक्टूबर तक 503 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। कुल 519 घायल हुए हैं। इनमें से एक सौ निन्यानवे की सड़क हादसों में मौत हो गई। हिमाचल न्यूज़, हिमाचल किसान कांग्रेस से बाहर किए जाएंगे निष्क्रिय पदाधिकारी, बैठक में लिया फैसला। पहले किसान कांग्रेस के पदाधिकारियों ने महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री को श्रद्धा सुमन अर्पित किए। बैठक में हिमाचल किसान के कई मुद्दों पर चर्चा की गई। कुल्लू न्यूज़, ऑस्ट्रेलिया के नागरिक की कुल्लू में लापता होने की आशंका, उच्च आयोग ने पुलिस को ईमेल कर किया सूचित। हिमाचल प्रदेश के जिला कुल्लू में ऑस्ट्रेलिया के नागरिक के लापता होने की आशंका है। इस संबंध में ऑस्ट्रेलियाई उच्च आयोग नई दिल्ली ने कुल्लू पुलिस को ईमेल के माध्यम से सूचित किया है। लापता ऑस्ट्रेलियाई नागरिक जॉन रॉयस्टन ने रॉयस्टन ले मोनियर का आखिरी बार संपर्क अपने दोस्त से 2 जुलाई 2023 को भुंतर से हुआ था। कुल्लू न्यूज़, हिमालय को स्वच्छ रखने का संदेश देकर लेकर 700 किलोमीटर का सफर पूरा कर मनाली पहुंचे साइकिलिस्ट। सोमवार को स्पीति के कुंजुम दर्रा हिक्किम होते हुए चार साइकिलिस्ट का दल मनाली पहुंचा। हिडिंबा मंदिर में दर्शन करने के बाद इस अभियान को विराम दिया गया। धर्मशाला आईटीआई में रिक्त सीटों को भरने के लिए तीन से 10 अक्टूबर तक होगी स्पॉट राउंड काउंसलिंग। हिमाचल प्रदेश की आईटीआई में रिक्त सीटों को भरने के लिए 10 अक्टूबर तक आवेदन किए जा सकते हैं। तकनीकी शिक्षा, व्यावसायिक एवं औद्योगिक प्रशिक्षण हिमाचल प्रदेश के निदेशक विवेक चंदल ने चंदेल ने बताया कि प्रदेश की राजकीय एवं निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में सत्र 2023 से 24 के लिए एससीवीटी एवं एनसीवीटी के तहत चल रहे व्यवसायों में रिक्त सीटों पर प्रवेश के लिए संस्थान स्तर पर तीन से दस अक्टूबर तक स्पॉट राउंड काउंसलिंग की होगी। मंडी न्यूज़ एमडी, एमएस और डीएनबी की छियासी खाली सीटों की मेरिट लिस्ट जारी। हिमाचल प्रदेश में मंगलवार को विश्वविद्यालय तीसरे राउंड की लिए सीटों का आवंटन किया जाएगा। यहाँ पर प्रबंधन कोटे के लिए करीब 600 और एनआरआई कोटे के लिए चौवन अभ्यर्थियों को दावेदार बनाया है। शिमला तलाई छिंज में मिर्जा ईरानी ने दूसरी बार जीती माली, लक्की ड्रॉ में नेरवा के आशु बने कार विजेता। ईरान के प्रसिद्ध पहलवान मिर्जा ईरानी ने दूसरी बार बड़ी माली जीती। मिर्जा ईरानी ने पंजाब के पहलवान संदीप को फाइनल में शिकस्त दी। बीते साल भी मिर्जा ईरानी ने माली जीती थी। शिमला न्यूज़ एचआरटीसी बस पर पहाड़ी से गिरा पत्थर, चार यात्री घायल। जड़ासली से शिमला के लिए सोमवार सुबह रवाना हुई बस भोलाड़ नाले के पास सड़क पर मलबा पड़ा होने के कारण खड़ी थी। बस के अंदर करीब एक दर्जन सवारियाँ भी बैठी थी। इस दौरान पहाड़ी से एक पत्थर गिरकर बस की खिड़की के शीशे को तोड़ता तोड़कर अंदर घुस गया। कांगड़ा कोऑपरेटिव बैंक त्यागे या प्रताड़ित बुजुर्गों की मदद के लिए ऋण योजना। कांगड़ा सहकारी बैंक लिमिटेड नई दिल्ली के अध्यक्ष लक्ष्मीदास ने बताया कि महानगरों में कुछ सालों से बुजुर्ग माता पिता को त्यागने और प्रताड़ित करने की घटनाओं में अप्रत्याशित वृद्धि देखने को मिल रही है। कपूर का हाल जानने के बहाने चली सियासी चाल, कांगड़ा के आठ पूर्व मंत्री विधायकों ने दिखाई एकता। तस्वीरें आप देख सकते हैं। कांगड़ा संसदीय क्षेत्र के आधा दर्जन से अधिक भाजपा नेताओं ने सोमवार को सांसद किशन कपूर के निवास पर पहुंचकर उनका कुशलाक्षेम जाना। एक साथ संसदीय क्षेत्र के आठ नेताओं के कपूर के निवास पर पहुंचकर फोटो खिंचवाने के सियासी गलियारों में कई मायने निकाले जा रहे हैं। नेताओं, पुलिस अफसरों के पैसे भी डूबे। नदौन के एक युवक पर करोड़ों की ठगी कर फरार होने का आरोप। क्रिप्टो करेंसी में पैसा लगाकर चंद महीनों में पैसे डबल करने के चक्कर में न सिर्फ आम लोग फंसे हैं, बल्कि मंडी व कुल्लू जिला के नेता, अधिकारी और यहां तक बड़े बड़े व्यापारियों ने इस चक्कर में अपने लाखों गंवा दिए हैं। उद्योग जगत में बड़ा बदलाव लाएगी रोबोटिक्स, काम में आएगी तेजी, अब विदेशों पर नहीं होना पड़ेगा निर्भर। देश के बड़े उद्योग में रोबोटिक्स सिस्टम के तहत कार्य जल्द शुरू होगा, जिसके चलते आईआईटी मंडी के स्टार्टअप ट्रैक में एक शानदार नेक्स्टअप रोबोटिक्स का मॉडल पहुंचा है। मनाली लेह सड़क तीसरे दिन भी बंद, बर्फबारी से थमे पहिए, हिमपात में फंसे सैलानी रेस्क्यू। पिछले दो दिनों से लाहौल स्पीति की चोटियों में रुक रुक कर बर्फबारी का दौर जारी है। पहाड़ों के साथ मनाली लेह मार्ग में स्थित रोहतांग, बारालाचा, लाचुंगला और शिंकु शिंकुला दर्रा में भी हिमपात जारी है। महिलाओं की आवाज़ बुलंद करेगी इंटेक, प्रदेश कार्यकारिणी ने कई अहम फैसल अहम मसलों पर किया मंथन। धर्मशाला महाविद्यालय सभागार में इंटेक के महिला प्रकोष्ठ की प्रदेश कार्यकारिणी बैठक में महिलाओं से जुड़े कई अहम मसलों पर मंथन किया।
इस अहम बैठक में इंटक के प्रदेश अध्यक्ष महिमन चंद्र ने मुख्य अतिथि के तौर पर शिरकत की। धान खरीद के लिए कल से खुलेंगे केंद्र, ग्यारह सौ चौवन किसानों ने करवाया पंजीकरण, तीस चार सौ तीस टोकन जारी। प्रदेश में किसानों से धान खरीद करने के लिए बनाए गए छह धान खरीद केंद्र मंगलवार से खुलेंगे। प्रदेश भर में बनाए गए धान खरीद केंद्रों में फसल बेचने के लिए सोमवार शाम तक ग्यारह सौ चौवन किसानों ने खाद्य आपूर्ति विभाग के पोर्टल पर ऑनलाइन पंजीकरण करवाया है। दो हज़ार दो सौ तीन रुपये प्रति क्विंटल धान की फसल का मूल्य तय किया गया है। आज हट सकती है बीएससी प्रथम वर्ष के परीक्षा परिणाम से रोक। सरदार पटेल विश्वविद्यालय एसपीयू मंडी के बीएससी प्रथम वर्ष के परीक्षा परिणाम पर लगाई गई रोक शीघ्र हट सकती है। सरदार पटेल विश्वविद्यालय की यूजी कक्षाओं के परिणामों में कम प्रतिशतता को देखते हुए professor vice chancellor professor Anupama Singh ने परीक्षा नियंत्रक के मॉडरेशन के प्रस्ताव को अनुमोदित करते हुए मॉडरेशन समिति गठित की थी, जिसकी बैठक आज मंगलवार को होगी। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।